नमस्कार, आप देख रहे हैं total news में हूँ आपके साथ कंचन शर्मा। पाँच घंटे की बैठक हुई और उसके बाद में भी कोई बात नहीं बनी। हम बात किसानों और पुलिस प्रशासन और साथ ही सरकार की कर रहे हैं। MSP कानून पर बात नहीं बनी, कोई भी सहमति नहीं बन पाई। किसान कह रहे हैं सरकार हमसे टाइम पास कर रही है, हमारा वक्त जाया कर रही है, जारी रहेगा हमारा आंदोलन। सरकार हमारी बातों को सुन ले, हम वापस चले जाएँगे, लेकिन हमारी बातों को पहले मानना जरूरी है। किसान आज दिल्ली कूच करने वाले हैं, इसके लिए पुलिस प्रशासन ने पूरी तरह से जो व्यवस्थाएँ हैं वो पुख्ता कर ली हैं। दिल्ली के बॉर्डर पर कड़ी सुरक्षा है। राजधानी से सटे सभी सीमाओं को सील कर दिया गया है। धारा एक सौ चौवालीस दिल्ली में लागू कर दी गई है। दिल्ली पुलिस समेत कई एजेंसियों को तैनात किया गया है। अजीत हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं, ज्यादा जानकारी आप तक पहुंचाएँगे। अजीत, किसानों और सरकार के बीच में तालमेल बैठ नहीं रहा है। आज इसी वजह से पुलिस प्रशासन अलर्ट मोड पर ज्यादा है, क्योंकि आज ही का ऐलान हुआ है, जैसे कि अभी आप थोड़ी देर पहले बता भी रहे थे। अभी कोई अपडेट मिल रही है क्योंकि आज किसान पहुँच रहे हैं?
जी हाँ बिल्कुल। देखिए, किसानों की ओर से दिल्ली कूच को लेकर पहले ही ये एक तारीख तय कर दी गई थी तेरह मार्च, और आज जो है किसानों की ओर से ये कहा भी गया कि वो दिल्ली के अंदर कूच करेंगे। लेकिन सूत्रों से जो जानकारी मिल रही है कि हो सकता है कि दिल्ली कूच से पहले कुछ किसान जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर सकते हैं, उसमें हो सकता है कि कुछ आगे की रणनीति को लेकर वो प्रेस वार्ता के दौरान बता सकते हैं। लेकिन वहीं अगर बात करें दिल्ली के जो बॉर्डर्स है उनकी, तो कहीं ना कहीं वहां पर पुलिस की ओर से पहले की अपेक्षा है, क्योंकि पूर्व में जब हमने देखा था कि जब किसान आंदोलन हुआ था उससे सबक लेते हुए जो है दिल्ली पुलिस की ओर से पूरी तैयारियां इस बार की गई हैं और वो तैयारियां इस प्रकार से हैं कि बिल्कुल भी चूक ना हो सके। लेकिन किसान जो दिल्ली कूच करने वाले हैं उनको ये सभी बातें पता है कि दिल्ली पुलिस या तमाम जो एजेंसियां हैं उनकी ओर से किस तरीके की तैयारियां की गई हैं। ऐसे में उन लोगों की ओर से ये प्लानिंग की गई है कि किस तरीके से कहां पर जो है दिल्ली के किन इलाकों से जो है एंटर करना है, हरियाणा या पंजाब या यूपी, इन इलाकों से अगर किसान आते हैं तो उन्होंने कहीं ना कहीं इस रोड मैप को तैयार किया है। और ऐसे में जो जानकारी मिल रही है कि उन्हें ये भी पता है कि दिल्ली पुलिस जो है या फिर तमाम जो एजेंसियां हैं वो बल का प्रयोग भी करेंगी। ऐसे में किसानों की ओर से साफ तौर पे कहा गया है कि किसी भी हिंसा का प्रयोग नहीं किया जाएगा, अगर जोर जबरदस्ती पुलिस प्रशासन करता है तो वो वहीं पर बैठकर धरना देंगे। ये भी सूचना मिल रही है कि जो गुरुद्वारा होते हैं वहां से लंगर की व्यवस्थाओं की प्लानिंग की गई है और तमाम जो उनके लोग हैं या फिर जो इसमें जो युवा है, जो पहले भी किसान आंदोलन के समय में उन्होंने जिस प्रकार से अपनी एक बड़ी भूमिका दिल्ली के अंदर कूच के समय उन्होंने निभाई थी, उन युवाओं को भी इस बार कई जिम्मेदारियां दी गई है। तो ये सूत्रों से जो जानकारी मिल रही है कि कहीं ना कहीं जो युवा उस समय दिल्ली के बॉर्डर्स पर एंटर किए थे और कई जगह पे हमने देखा था कि कानून को भी अपने हाथ में लेते हुए नजर आते हैं, जिस पर पुलिस की ओर से कार्रवाई भी की गई थी। तो कहीं ना कहीं पुलिस और किसानों के बीच में इस बार भी कहीं नोकझोंक तो देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि समय बहुत करीब आ रहा है। जिस समय किसानों ने कहा था कि वो दिल्ली के अंदर कूच करेंगे, तो अब ये देखने वाली बात होगी। हालांकि उसकी वजह से परेशानियां जो है अब सुबह से ही जो आम जनजीवन है उनको झेलनी पड़ रही है। अगर हम दिल्ली गाजीपुर बॉर्डर की बात कर लें तो ये यूपी से बिल्कुल सटा हुआ है और यहाँ पर चाहे वो हाईवे हो या फिर जो सड़क हो, जहां से लोग पैदल भी जाते हैं, साइकिल से भी या टू व्हीलर जहां से आम रास्ते हैं, उन पर भी पुलिस प्रशासन की पैनी नजर है और वहां पर भी दिल्ली पुलिस और अन्य एजेंसियों को तैनात किया गया है। ऐसे में बिना जरूरी किसी भी एक व्यक्ति को वहां पे खड़े नहीं होने दिया जा रहा है। दिल्ली में धारा 144 पहले ही लागू कर दी गई है, जब किसानों ने 13 मार्च को दिल्ली कूच का जो आ, समय दिया था उस समय ही दिल्ली पुलिस की ओर से बैठक की गई थी। आ, संजय अरोड़ा जो दिल्ली के सीपी हैं उनकी ओर से तमाम बॉर्डर्स पे जो है वो आ, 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 सुरक्षा का जायजा लिया गया था और दिल्ली गाजीपुर बॉर्डर भी पहुंचे थे, सिंघू बॉर्डर भी पहुंचे थे वो। और उसके बाद से ही अब देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ जो है पुलिस की ओर से इंतजाम होते हैं और जब किसान एंटर करते हैं, क्योंकि इस बार आसान नहीं होगा पिछली बार की तरह, इस बार जो है बहुत मुश्किलें हो सकती हैं किसानों के लिए कि वो दिल्ली के अंदर दाखिल हो पाए, क्योंकि तमाम जो तैयारियां हैं पुलिस की ओर से इस बार पुख्ता की गई हैं, किलेबंदी की गई हैं, कई जगह पर तो दीवारें तक बना दी गई हैं, मोटी मोटी वहां पे कीले लगा दी गई हैं। हमने देखा कि तारों से जो कटीले तार होते हैं उससे भी जो है लेयर बनाई गई है, कई गाड़ियों को खड़ा कर दिया गया है, डंपर खड़े किए गए हैं सड़कों पर, बड़े बड़े पत्थर लगाए गए हैं। तो इस बार क्या कुछ होता है किसानों की ओर से, कैसा रुख अपनाया जाता है दिल्ली के अंदर कुछ करने का, ये देखने वाली बात होगी। जी
प्रेस कॉन्फ्रेंस आप बता रहे हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो सकती है, किस समय?
बिल्कुल, देखिए अभी इसका समय जो है निश्चित नहीं बताया गया, ये सूत्रों से जानकारी मिली थी क्योंकि दिल्ली में कूच से पहले किसानों की ओर से ये बात कही गई है कि कहीं ना कहीं क्या कुछ प्लानिंग होगी, क्योंकि हो सकता है कि जो केंद्रीय मंत्रियों से उनकी बातचीत हुई हो उसमें कुछ और समय की मांग उनसे की गई हो, उसको लेकर ही ये बात जो है मालूम हुई थी कि हो सकता है कि आगे की प्लानिंग को लेकर बात हो, लेकिन फिलहाल अभी तक के जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का समय है वो नहीं बताया गया है। ऐसे में ये भी हो सकता है कि किसी किसान नेता की ओर से एक वीडियो के जरिए कोई संदेश जारी किया जाए, लेकिन हालांकि ये भी बता दें कि रात के समय ही कई किसान जो नेता हैं उनके जो सोशल मीडिया अकाउंट है एक्स, उसको भी सस्पेंड किया गया है, बंद किया गया है कि कहीं ना कहीं किसी भी तरीके से जो कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए प्रशासन की ओर से जो भी कदम उठाए जा रहे हैं वो कदम उठाए जा रहे हैं, क्योंकि पूर्व में भी हमने देखा था कि कई जो घटनाएं हैं वो सोशल मीडिया से फैली थी, अफवाह फैली थी, जिनको लेकर कई सारे उग्र और जो उपद्रवी होते हैं वो देखने को मिले थे, जिसको लेकर कई जो जिले हैं, हरियाणा की बात कर ले, वहां पर इंटरनेट सेवाओं पर भी पाबंदी लगाई गई है।
ठीक है,
जी।
ठीक है, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए जीत।